अक्सर लोग रोटी और दूद को अलग-अलग खाते या पीते हैं, लेकिन आप रोटी को दूद में मिला कर खा सकते हैं। रोटी तो हम सभी खाते ही है लंच और डिनर में ज्यादा लोग अक्सार रोटी ही खाते है कुछ लोग रोटी को सबजी के साथ खाते है तो कुछ लोग रोटी के डाल के साथ खाना पसंद करते है इसके अलबा वच्छे रोटी को सौस, जैम, आधी के साथ खा लेते हैं कुछ लोगों को रोटी चाय या कॉफी के साथ खाते हुए देखा जा सकता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि रोटी को दूद के साथ भी खाय जा सकता है खास का रात के समाई रोटी को दूद के साथ खाना बहत फाइदामन्द होते है अक्सल लोग सोचते हैं कि आखिरी दूद और रोटी खाना कैसे फाइदामन्द हो सकते है अगर आपके सरीन में बिटिमिन्स, मिनेरिल्स या कैलसियम की कमी है तो आप रात को रोटी दूद का 7 कर सकते है रोजाना रात को दूद के साथ रोटी खाने से सबी जरूरी पोसक तत्वा को फराप्त किया जा सकता है दूद रोटी खाने से बिटिमिन, केलसियम, आयरेन और प्रोटीन जैसे पोसक तत्वा की पूर्ती होती है इसलिए कहा जाता है कि दूद रोटी खाना सैथ के लिए बहुत ही फाइदमेंद होता है अगर आप भी पेट से समझनीत समझाव जैसे कब्ज, अफच और ग्यास का सामना कर रहे है तो दूद और रोटी एक साथ खाना फाइदमेंद हो सकता है पेट को हेल्दी रखने के लिए आप रोज़ोना रात में दूद रोटी खा सकते है रात को दूद रोटी खाने से कब्ज, डाइरिया और एसरीटी को कम करने में मदद मिल सकती है इसके साथी दूद रोटी खाने से पेट फूलने की समझाव से भी रात मिल सकती है अगर आपको अक्सरी तनाब रहता है या फिर दिन वर काम करने के बाद आप रात को तनाब महसुस करते है तो दूद रोटी खाना लाबकरी हो सकता है रात को दूद और रोटी खाने से तनाब को कम करने में मदद मिल सकती है दूद रोटी खाने से रिलक्स फिल होते है तनाब कम होता है और नींद भी अच्छी आती है दूद और रोटी का कम्बिनेशन आतों के लिए भी बहुत ही फाइदमन्द हो सकता है अगर आप बेबजा या कमजोरी की वज़े से अकसरी थकान महसूस करते है तो आपको पोसत तत्व से भरफूर खाना खाने की सला दे सकते है आप चाहे तो थकान और कमजोरी दूर करने के लिए दूद रोटी का सेवन कर सकते है रोजना रात को दूद रोटी खाने से आपको ताकत मिलेगी और थकान से राहत मिलेगी दोस्तो वजन बढ़ाने के लिए अक्सर रात को दूद पिने की सला दी जाती है अगर आप रात को दूद में रोटी मिला कर खाएंगे तो इस से आपकी बजन तेजी से बढ़ेगी इसलिए दूबले पतले और कमजर लोग को दूद और रोटी को रोजना रात में जरूर खाना चाहिए इस से आपको फरिजाफ्त कैलोरी, फैट और कर्ब्स मिलेंगे जिस से वजन बढ़ाने में मदद मिल सकती है दूद में रोटी कैसे खाएंगे आप रोटी और दूद को एक साथ मिला कर खा सकते हैं इसके लिए आप एक ग्लास दूद गर्म कर ले, इसमें एक दो रोटी तोड कर मिला दे कुछ देर रोटी को दूद में भिगव कर रखे, ताकि रोटी दूद को अच्छी तरह से सोंक ले इसके बाद आप दूद को धीरे धीरे और चबा चबा कर खा सकते हैं दूद और रोटी को रात के समय खाना सब से ज्यादा फाइदेवन माना जाता है इसलिए आप भी हिल्दी और बिमारियों से मुक्त रहने के लिए रात में रोटी को दूद के साथ मिला कर खा सकते हैं तो फ्रेंट्स इस वीडियों में आपने जाना कि दूद और रोटी को रात में खाने से आपको इतने सारे फाइदे होने वाले है आप में से कितने लोग दूद और रोटी को साथ में खाएंगे हमें कॉमेंट करके जरूर बताए वीडियो को प्लीज लाइक करें और सब के साथ सेयर करें और आप हमारे Health Information यूटूब चानल को प्लीज सबस्राइब करें